दोस्तों कैसे आप लोग, I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हम इस फ्री डिश के सेट टॉप बॉक्स को रिपेयर करने वाले हैं। ये बिल्कुल डेड कंडीशन में अपने पास आया हुआ है और दोस्तों यहाँ पर जो भी प्रॉब्लम रहेगा वो आपको बहुत ही आसान तरीके से मैं बता दूंगा किस तरीके से ठीक करना है, भले कार्ड सेक्शन का हो भले ही सप्लाई सेक्शन का हो। यहाँ पर एक स्टिकर लगा था, मैंने इसको थोड़ा सा ना कवर कर लिया ताकि किसी का पर्सनल मोबाइल नंबर या फिर कुछ डिटेल शेयर ना हो पाए। चलिए फटाफट से इसको ओपन करते हैं और आपको बता दें कि किस तरीके से रिपेयर होना है। सारे स्क्रू खोल लेता हूँ। तो फाइनली बॉक्स ओपन हो चुका है। तो अब यहाँ पर ये रही सप्लाई, ये रहा कार्ड। ओ, अगर आप इसकी आईसी पर नज़र डालें तो भाई इसकी आईसी फटी हुई है, इसका टुकड़ा भी यहीं पर होगा जिसमें इसका नंबर लिखा होगा। अगर नंबर नहीं भी आ, मिलता है आईसी का तो हम इजीली हम आपको बता देंगे कि कौन सी आईसी इसमें लगनी है, ठीक है। चलिए सबसे पहले मैं इसको सिस्टम को ऑफ कर लेता हूँ और एक टीजर की हेल्प से आईसी के टूटे हुए टुकड़े को मैं इसके ऊपर रखता हूँ और पूरी आईसी का नंबर आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। अगर आपको दिख रहा हो तो भाई कमेंट करके बताना आईसी का नंबर अगर आपको दिख जाए तो। शायद अब आपको दिख रहा होगा। किस किस को आईसी का नंबर दिख गया कमेंट करके बताना। चलिए मैं बताता हूँ। ए पी अस्सी बाईस इसमें आईसी लगनी है। अगर आईसी बिल्कुल पूरी तरीके से डैमेज हो भी जाती है तो आईसी का नंबर कैसे फाइंड किया जाता है, मतलब आ, इन सप्लाईज पे मैं आपको बताऊंगा। और अगर मैं आपको दिखाऊं तो एक कैपेसिटर भी हल्का सा यहाँ पर फूला हुआ है। कैपेसिटर, आईसी और फिजिकली देखने पर आ, बस दो ही कंपोनेंट हमें यहाँ पर ख़राब लग रहे हैं, ठीक है। कैपेसिटर फूला है, आईसी हमारी डैमेज है, ठीक है। जब भी आ, आप किसी भी सिस्टम पे काम कर रहे हो तो एक बार आई टेस्टिंग करना बहुत ज़रूरी होता है। आई टेस्टिंग से मेरा मतलब है कि आप उसको एक बार सही से एक बार बाहर से देख लें। कुछ कंपोनेंट्स अगर आपको डैमेज लगते हैं तो उनको आप पहले चेंज कर लें या फिर फिर टेस्टिंग करना स्टार्ट करें। तो यहाँ पर इस सप्लाई को मैंने बाहर निकाल लिया है और इसको भी हम डिस्कनेक्ट करेंगे। तो भाई आपके इधर ये सप्लाई का प्राइस कितना है कमेंट करके ज़रूर बताना, और ये आईसी का भी प्राइस आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो ये आईसी भाई इसमें डैमेज हो चुकी है, कैपेसिटर भी यहाँ पर फूला हुआ है। तो दोनों चीज़ें हम चेंज करेंगे, ऐसा नहीं कि एक ही चीज़ चेंज करके काम हो जाए। कैपेसिटर भी चेंज करना ज़रूरी है, वरना वोल्टेज है ना प्रॉब्लम करने लगेगी। Voltage up down up down होती है। कैपेसिटर का मेन काम होता है आपकी वोल्टेज को सही करना, तो कैपेसिटर हम यहाँ पर चेंज ज़रूर करेंगे। आईसी निकालने के लिए आ, यहाँ पर आपके पास डिसोल्डरिंग वायर होना ज़रूरी है और यहाँ पर थोड़ा सा पेस्ट हम अप्लाई कर लेंगे। भाई डिसोल्डरिंग वायर से भी निकाल सकते हैं, पंप से भी निकाल सकते हैं। अगर निकालना पूरा प्रोसेस देखना चाहते हैं तो देख लो, वरना वीडियो को स्किप कर लेना।
बहुत आसान तरीका है आईसी को निकालने का। आयरन थोड़ा सा और इसका टेम्परेचर बढ़ा देता हूँ क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा हीट की ज़रूरत पड़ती है। चलिए यहाँ पर मैं स्किप नहीं करूँगा, आप लाइव देख सकते हैं आईसी को किस तरीके से विक की हेल्प से या फिर डिसोल्डरिंग वायर की हेल्प से निकाला जाता है, वो यहाँ पर आप लाइव देख सकते हैं। अभी भाई ये कंफर्म नहीं कि आईसी ही ख़राब है, अदर कंपोनेंट्स इसके डायोड भी चेक करने पड़ेंगे। ऐसा नहीं कि भाई आईसी से आईसी निकालने से हमारा या आईसी नहीं डालने से काम बन जाएगा, नहीं भाई हमने डायोड भी चेक करने रहेंगे। और दोस्तों यहाँ पर जो ए पी एस सी बाईस आई सी होती है ना, उसकी एक तरफ की चार लेग एक दूसरे के साथ कनेक्ट होंगी। यहाँ पर देखिए चारों लेग आपकी यहाँ पर एक साथ होंगी, और वाइपर बाईस ए में उसमें दो लेग होती है आपस में, इसमें चार लेग और सामने की दो लेग आपस में एक ही काम कर रही हैं, ठीक है। तो ये अंतर है अस्सी बाईस और वाइपर बाईस ए में। तो एक तरफ की हमारी डीसोल्डरिंग हो चुकी है और इस तरफ भी करना बाकी है, तो फटाफट से इसको भी हम कर लेते हैं डीसोल्डरिंग। फाइनली ये भी डीसोल्डरिंग हो चुकी है। बहुत इजी प्रोसेस है, कोई मुश्किल काम नहीं है आईसी को डिसोल्डरिंग करना। तो आईसी बाहर निकल चुकी है। अब हम यहाँ पर टेस्टिंग करेंगे और कैपेसिटर को भी हम बाहर निकाल लेते हैं। कैपेसिटर को भी हम बाहर निकाल लेते हैं और फिर हम टेस्टिंग करेंगे बारीकी से। देखिए कैपेसिटर भी हमारा निकल चुका है। अब हम टेस्टिंग करेंगे बोर्ड की कि कोई चीज़ इसमें और शॉर्ट या फिर ख़राब तो नहीं है। यानी कि पहले तो हम रेक्टिफायर को देखेंगे, रेक्टिफायर किस हालत में है वो हम यहाँ पर चेक करेंगे। रेक्टिफायर मीन्स जो यहाँ पर डायोड लगी हुई रहती हैं उनको हम चेक करेंगे। ये चारों डायोड अपने चेक करनी है, फ्यूज को चेक करना है। फ्यूज़ तो जला ही होगा, जब आईसी हमारी फट चुकी है तो फ्यूज़ जलना बिल्कुल डेफिनेटली है। फ्यूज़ जला हुआ है। अब हम यहाँ पर डायोड्स को सबसे पहले चेक करेंगे, डायोड मोड यानी कि कंटिन्यूटी मोड पे। ये ठीक है, ठीक है। कोई शॉ अगर कोई डायोड ख़राब होता है ना, उसमें शॉर्टिंग करके वहाँ पर आ जाएगा, इस तरीके से बीप करके आने लगेगा, तो ध्यान देना। बाकी डायोड एक तरफ से कुछ वैल्यू देता है, एक तरफ से पलट दो वैल्यू कुछ भी नहीं देगा, कुछ इस तरीके से, ठीक है। हमारी डायोड सही है, फ्यूज जला हुआ है। तीन कंपोनेंट जो अभी तक लग रहे हैं ख़राब। कैपेसिटर तो चेक कर देते, फूला है कि नहीं, फूला तो है बट शॉर्ट है कि नहीं आपको पता चलेगा। कैपेसिटर शॉर्ट नहीं है बट फूल चुका है, ये ख़राब हो चुका है। तीन कंपोनेंट अभी तक हमारे यहाँ पर ख़राब निकले हैं, फ्यूज, आईसी और कैपेसिटर। अब कैपेसिटर के पॉइंट्स जहाँ पर हैं प्लस माइनस के, उस पर हमने चेक करना है, कोई शॉर्टिंग तो नहीं दिखा रहा, नो अभी कोई शॉर्टिंग इसमें नहीं है।
बाकी ऑप्टो कपलर भी चेक कर सकते हैं आप। ऑप्टो कपलर में भी कोई शॉर्टिंग वगैरह नहीं आनी चाहिए, ये भी परफेक्टली जो भी इसका टेस्टिंग का है वो भी सही बता रहा है। एंड ट्रांसफार्मर के बगल में एक सौ दो के वी, वन के वी का एक पी एफ लगा हुआ है, उसको भी आप देख लो, वो भी बिल्कुल सही है। बाकी बाकी बस मेन मेन जो कंपोनेंट्स थे हमें चेक कर लिए, बिल्कुल सही है। इस डायोड को एक बार देख लो, इस डायोड को एक बार चेक कर लो, बस हो गया जी। तो प्राइमरी सेक्शन में बस इतने ही कंपोनेंट्स होते हैं जिनको टेस्ट लगभग किया जाता है। हाँ, एक चाहो तो इस इंडक्टर कॉइल को भी देख सकते हो, इन दो इन दो पार्ट्स में आपको कंटिन्यू मोड में इस तरीके से बीप अगर आती है, बिल्कुल सही है, बीप आती है तो सही है। बस सब कुछ हमारा टेस्ट हो गया है। बस बहुत बहुत ही आसानी से भाई A S M P S repair हो जाता है, कोई मुश्किल काम नहीं होता है। हमने कैसे कैसे फॉल्ट्स smps के ठीक करे हैं, आप उन वीडियोज़ को देख लेना। चलिए सपोज कीजिए अगर यहाँ पर आईसी हमारी जो है ना अभी तो फटी हुई निकली, अगर फटी हुई नहीं निकलती तो क्या होता, तो हमें फिर सबसे पहले यहाँ पर डायोड्स चेक करने पड़ते हैं, कैपेसिटर के पॉइंट्स पे हमने चेक करना पड़ता है कोई शॉर्टिंग तो नहीं आ रही है। आईसी ज़्यादातर ख़राब होने पर या तो इंटरनली वो शॉर्ट हो जाती है या फिर वो फट जाती है। ये तो फटी हुई दिख गई, इंटरनली शॉर्ट है तो आपको कैपेसिटर के पॉइंट पे शॉर्टिंग नज़र आएगी, तो आपको आईसी हटा के नई डाल देनी है जो इसकी वैल्यू की है। अब हमारे को ए पी एस सी बाईस नंबर की आईसी चाहिए, तो देखते हैं भाई कोई इसमें पड़ी है तो वो हम डाल देंगे। मुझे टाइम लगेगा ढूंढने में क्योंकि बहुत सारी आईसी इसमें पड़ी है, चलिए ढूंढते हैं। तो फाइनली यहाँ पर ए पी एस सी बाईस मिल चुकी है। दो टाइप की मार्केट में ए पी एस सी बाईस देखने को मिलती हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है, देख सकते हैं ये दो टाइप की मिलती हैं। तो ये वाली मतलब सही मानी जाती है, ठीक है, मानी क्या जाती है वैसे सही परफॉर्मेंस देती है और इसका भी रिजल्ट अच्छा है, तो इसी को हम यहाँ पर डाल देंगे। चलिए फटाफट से इस आईसी को हम यहाँ पर डाल देते हैं। तो अब डालना कैसे है, यहाँ देखिए वो यू, यहाँ पर यू कट है ना, आईसी के ऊपर भी वैसा यू कट आता है, तो सेम मैच करके आप उसको डाल दो। गलत लगाओगे या फिर आईसी को उल्टी पोजीशन में लगा दोगे तो एक ही काम होगा, ब्लास्ट ख़त्म, टाटा बाय बाय हो जाएगा। तो भाई आईसी की की जो लेग है ना उसको सही पोजीशन में आप रखिएगा। चलिए लग चुकी है, अब इसको हम फटाफट से सोल्डरिंग करते हैं और साथ ही एक कैपेसिटर, कैपेसिटर कौन सा लगेगा, साढ़े चार सौ वोल्ट का इधर पे कैपेसिटर लगता है और इसमें माइक्रोफेरेड, इसमें माफ़ कीजिए यहाँ पर 300 वोल्ट ही लगा के रखा हुआ है कंपनी ने, लेकिन आप साढ़े चार सौ वोल्ट बाईस तेईस माइक्रोफेरेड का लगा लो, एक सेकेंड मेरे पास पड़ा है बाईस माइक्रोफेरेड, सैंतालीस माइक्रोफेरेड, आप कोई सा भी इसमें डाल सकते हो, नो प्रॉब्लम, लेकिन भाई साढ़े चार सौ वोल्ट तो होना ही होना चाहिए, कंफर्म है। चलिए मैं ढूंढता हूँ एक बार कैपेसिटर, काफ़ी सारे कैपेसिटर हैं, ढूंढते कोई इसके लिए मैचिंग कैपेसिटर हो तो। तो यहाँ पर मेरे को एक कैपेसिटर भी मिल चुका है, साढ़े चार सौ वोल्ट, सैंतालीस माइक्रोफेरेड, सैंतालीस म्यू एफ, साढ़े चार सौ वोल्ट, और एक फ्यूज भी मुझे मिल चुका है जो कि एक एम्पियर का है। एक एम्पियर का फ्यूज इसमें लगेगा, तो याद रखिए। अब कैपेसिटर में भी प्लस माइनस देख के ही आप लगाइएगा, ऐसा नहीं कि आपने कैपेसिटर को कहीं से भी घुसेड़ दिया, वरना हो जाएगा ब्लास्ट। तो यहाँ पर ये जो डिज़ाइन वाला एरिया है वो नेगेटिव का होता है, ये है नेगेटिव का, तो नेगेटिव नेगेटिव मैच कर लो, पॉजिटिव पॉजिटिव मैच कर लो, और कैपेसिटर को फटाफट से उधर पे सोल्डरिंग कर लो, बस हो गया काम आपका। तो चलिए सबसे पहले जो भी पिन वगैरह है वो अपन सोल्डरिंग कर लेते हैं फटाफट से। देखना चाहो तो देख सकते हो, वरना वीडियो को स्किप कर लेना। जिनको आता है वो स्किप कर सकते हैं, जिनको नहीं आता देख सकते हैं। कैपेसिटर भी सोल्डरिंग हो चुका है। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं करा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों। हाँ, चैनल को आप चाहें तो सब्सक्राइब कर सकते हो, वो आपकी मर्जी है। अगर कंटिन्यू सीखना चाहते हो तो सब्सक्राइब कर लेना, बाकी लाइक करके भी काम बन जाता है, नो प्रॉब्लम। तो देखिए सोल्डरिंग हो चुकी है। एक चीज़ यहाँ पर देख लो, ये चारों पिन आपस में कनेक्टेड हैं, ये चारों पिन आपस में कनेक्टेड हैं, ये दोनों आपस में कनेक्टेड हैं, बाकी ये दोनों अलग-अलग हैं, ठीक है। इनके बीच में इस तरीके से स्क्रैच कर लो, बस हो चुका है। कैपेसिटर लग चुका है, आईसी लग चुकी है। क्यों ना एक बार इसकी टेस्टिंग कर ली जाए। सीरीज से पहले हम टेस्ट करेंगे, क्योंकि सीरीज एक सेफ मेथड होता है टेस्ट करने का। ये रहा सीरीज़ का वायर, यानी कि सीरीज़ का बल्ब इससे कनेक्टेड है। आपको शायद यहाँ पर रोशनी दिख रही होगी सीरीज़ की, तो चेक करते हैं। परफेक्टली smps की स्विचिंग का साउंड यहाँ पर आ चुका है। चलिए इसको हम डायरेक्टली बॉक्स में लगा के ही आपको दिखा देते हैं इस तरीके से। पहले वैसे ही दिखा देता हूँ आपको इस तरीके से बाहर से, ठीक है। शायद आपको यहाँ पर डिस्प्ले भी दिख रही होगी इस तरीके से है। एक सेकेंड, आई होप कि यहाँ पर आपको डिस्प्ले भी दिख रही होगी, ठीक है। तब अब यहाँ पर इसको कनेक्ट करता हूँ। सामने अगर आपको कुछ ऑन का लोगो लिखा हुआ दिख रहा है तो अच्छी बात है, नहीं है तो मैं आपको अभी दिखाता हूँ। एक सेकेंड, पहले इसको सही से टच कर लेता हूँ, इसको सही से टच कर लेता हूँ दोस्तों। थोड़ा सा सेफली आप अगर लाइट से, लाइट के बारे में जानकारी नहीं है तो सबसे पहले आपको थोड़ा सा सेफ तरीके से काम करना पड़ेगा, ठीक है। थोड़ा सा भी गलती और थोड़ी सी भी लापरवाही आपको नुकसान पहुंचा सकती है।
वेट करो सामने ऑन लोगो आने का, और बूट होने देते इसको। ये रहा नौ नंबर का चैनल लगा हुआ। अभी ये सेट बॉक्स हमने उल्टा करके रखा हुआ है ना, तो आपको 600 लिख रहा होगा, बट ये नौ है, ठीक है। तो ऐसे चेक करने के लिए हमने इसका इस्तेमाल करा। चलिए हो गया जी, बहुत आसान तरीके से रिपेयर। अब इसको हम कर लेते हैं पैक, जैसे हमने निकाला था वैसे हम डाल देते हैं। देखिए कितनी जल्दी ये काम हो गया, बिल्कुल लाइव ही करा है। कोई भी चीज़ हमने यहाँ पर ना तो कट करी ना तो हमने कोई चीज़ मिस करी है, ठीक है। सब चीज़ें आपको बता दी हैं। तो बहुत सरल होता है smps की रिपेयरिंग करना। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, अपनी राय ज़रूर बताना।